यह second part है वीडियो का पहला part आचुका है जिसमें हम discuss कर चुके हैं हमने क्या करना है कि वो words phrases identify करने हैं जो हमें ले जा सकते हैं यह बता सकते हैं कि यह option probably 100% सही होगा और जहां probably यह option 100% गल्थ होगा यह analysis है पिछले papers का किया हुआ और paper setters के mind का जिसके इलावा जो national policy 2020 है positions paper है curriculum framework है और fundamental schools of learning है उनका analysis करके यह identify किया गया है कि कौन से option सही हमेशा और गलत हमेशा हो सकते हैं आपने किन बातों का ध्यान रखना है कि यह video आपके 70 mcq 70t से 80 mcq के लिए beneficial हो सकता है और इस part में teaching learning process यह pedagogical question किया जाएंगे मतलब जब भी teaching learning process से related question आता है तो इस video में बताएगे option में से right और wrong की identification हमने कर लेनी है stem का ध्यान रखना है जब use करना है stem का मतलब है जो question उपर पूछा गया है उसके 7 नीचे 4 option होते हैं यह देखना कि यह stem positive है जहां negative है यह अपने ध्यान रखना है for example not avoid ऐसे शब्द आते हैं तो वो negative है naturally है कि उत्तर जो है उल्टा हो जाता है यह बात आपको पता है तीसरी बात कि इस video का फाइदा आपको ज्यादा ऐसी हो सकता है कि आप जो भी मैं encircled करता हूँ for example मैंने कई option लिखी होगी किसी की description लिखी होगी उसमें से बताऊंगा कि यह word को आपने पहचानना है जब यह दिखाई देता है तो probably इसको correct मान के चलना है probably और जहां wrong मान के चलना है reasoning को apply साथ में करना है हाँ उसको अपनी notebook पर write down कीजिए उससे आपकी exercise जहां वो जो word है identify कि होए आपके दिमाग में पक्के हो जाएंगे चाहिए बात कर चुके हैं कि teaching learning process की इसमें बात होगी तो ऐसे मैंने option बनाए हुए हैं आप अपनी notebook पर भी ऐसे division कर लीजिए और correct option और wrong option probably उसी का reverse जो होगा यहां पर पहले correct option मैंने hot लिखा है जिसका मतलब है higher order thinking skill मेरे ख्याल में आपको पहले यह बता दू इस वीडियो का base क्या है शायद आपको वीडियो नहीं देखनी पड़े है जरूरी नहीं है वीडियो देखिए वीडियो आपको इसलिए देखना पड़ेगा कि जो elaboration है आपको वो ढूंडने नहीं पड़ेंगे बेस क्या है teaching learning process का किसी भी टेट में बेस क्या है behaviorism term बार बार आती है cognitivism, constructivism इसके इलावा humanism को भी जो Maslow और Rogers की theory उनको भी शामिल किया जाता है यहां पर मैंने team को बेस बनाया है behaviorism क्या है जो part पर focus करता है part क्या है stimulus and response okay उसमें जो theories आती है इस पर video different बन जाएगा आप वो video देखोगे तो भी निचोड़ यही निकलेगा अच्छा behaviorism क्या कहता है कि stimulus और response की repetition होनी चाहिए for example बच्चा a for apple a for apple repetition होनी चाहिए और उसके लिए thinking की जरूरत नहीं है ऐसा behaviorism का basis है ठीक और यह approach बन जाती है teacher centered जो भी responses behaviorism से related होंगे पहला fundamental नुकता वो mostly mostly wrong ही माने जाती है क्योंकि जो behaviorism है reward and punishment पर जोर देता है reinforcement की positive बात करता है लेकिन इसकी motivation extensive motivation है यही word इसके जो identify होंगे वो almost always wrong होंगे दूसरा ism है जो cognitiveism है वो thinking पर जोर देता है लेकिन memory model को follow करता है memory model जैसे computer में input process output होता है तो information processing जैसे हमारे computer में होती है हमारे brain में होती है ऐसा cognitiveism मानता है लेकिन cognitiveism के कई option wrong होंगे और कई सही भी बहुत कम सही भी हो सकते हैं for example जो information को store, retain और recall करने की strategy है जो generally हमें जो exam का textbook matter को learn करना है उसके लिए help होती है the center idea is mnemonics जो हम use करते हैं mnemonics पर question जब आता है तो naturally है कि cognitiveism का positive aspect थर्ड पार्ट है constructivism constructivism learning को क्या कहता है meaning making process इन्होंने कहा था stimulus response इन्होंने कहा कि memory के साथ information को long term memory में store करना और यह कहते है meaning making process बच्चे ने खुद knowledge को discover करना है teacher ने सिर्फ facilitate करना है यह word भी right ही है अब यह contextual situation based learning की बात करते हैं और यह approach learner centered होती है वो सारे उत्तर सही होगे teaching learning process में जो learner centered से related है central idea वो सारे उत्तर गलत होते हैं जो teacher center से related है ऐसी बात नहीं है कि behaviorism में positive नहीं है first scientific school यहीं है लेकिन अभी तक वैसे question पूछे नहीं गए कि यहां behaviorism का अच्छा part response जो है उसके सही हो जब comparatively इसके तीनों के option आते हैं तो option constructivism का ही सही होता है तो आगे चलके हम यह देखते हैं कि constructivism कौन सी teaching learning process methods activities strategies techniques in classroom की बात करते हैं और यह इसम कौन सी बात करते हैं और right और wrong की साथ साथ में बात करते रहेंगे अगर आपको इनकी in-depth समझ है behaviorism, cognitivism, constructivism की तो आपको वीडियो आगे देखने की जरूरत नहीं है constructivism का पता है worldwide यह इसम राज कर रहा है इसको promote किया जा रहा है इसको best education कहा जा रहा है तो that is why यह right answer में शामिल इसको किया जाता है तो यह जो discuss पीछे करके आया हूँ word एक बात दोबारा समझ लीजिए यह भी exercise है कि यह वाला ऐसार wrong होगा आगे चलके भी आ जाएंगे repetition wrong होगी not thinking wrong होगा teacher sentence wrong होगा reward and punishment wrong होगा extrinsic motivation wrong होगा ऐसे ही इनकी बात वो वाले सारे सही होगे अब यहां पर focus कीजिए पहले मैंने identify कर रखा है कि horse हमेशा ही correct होगा क्यों कि अच्छा education system जा constructivism cognitive हो या social हो constructivism वो सारा ही higher order thinking skill को develop करने की बात करता है bearism lower पर बात करता है उनमें विशेज करके तीन यह identify की है बाकियों की आगे चलके बात करता हूँ critical thinking अलोच नात्मक सोच always ठीक होगा रच नात्मक सोच always ठीक होगा समस्या को सुलजाना problem solving हना यह मैंने encircle किये हैं आप यह देख लेना कि हिंदी वाले और इंग्लिश वाले आप ने कर लेने हैं तो यह right answer होंगे इसके उल्ट जो है जो गलत होंगे option mostly गलत होते हैं जब उनकी तुलना ऐसे जो option से की जाती है और टेट में आते हैं वो है color change कर लो इसका yellow वाला हाँ recall information cognitivism का अभी बता किया है नो recall practice करनी behaviorism का drill repetition mechanical repetition बिना सोचे repetition repetition without thinking यह भी गलत memorization word जहां भी आता है tag कर देना है यह मैं वो word आपको बता रहा हूं encircle भी underline इस सारे शबद note कर लीजिए कि यह शबद जब भी किसी option में आएगा तो probability of wrong होने की संभावना maximum होगी अच्छा wrote word आता है बार बार memorization आता है cramming आता है bloom का first level of cognitive development यह सारे ही wrong answer होंगे हिंदी में आप यहां से कर लीजिए repetition नहीं करूंगा वीडियो लंबा हो जाएगा इसको गागने की hierarchy में sorry यह जो है blooms की hierarchy है जो cognitive domain की है उसको याद बहुत ज़्यादा जुरूरी रखना है क्योंकि आफ टॉप पर higher order thinking skill कर रहे हैं टॉप पर creating yes always यह वला right होगा evaluation of information right होगा analyzing information right होगा application of knowledge right होगा यह hots क्या है अगर यह question भी पूछा जाता है अलग से जो चार उपर वाले हैं यह hots हैं okay यह नीचे वाले हैं इनको दोनों को lower में रखा जाता है पर lower में understanding word जहां भी आता है for example कहा जाता है कि teacher को उस बच्चे को understand उसकी reasoning को उसके emotion को उसकी situation को understand करके फिर solution करना चाहिए तो वो right response ही होगा हाँ जहां remembering होगा यह cognitiveism का lower part यह लंबी exercise है अगर आप word इन में से इनको learn कर सकते हो different video में वो करेंगे तो यह वाले right वाले ज्यादा बनेंगे उसकी different exercise भी आ सकती है कि यह categorize करने को कहा गया है calculation करने को कहा गया है तो वो कौन सी thinking skill का प्रयोग किया जा रहा है यह option हो सकती है आपको analyze इससे जोड के करना पड़ेगा नेक्स्ट है self-directed learning दो word है self-regulated learning और self-directed learning दोनों ही ठीक हैं यहां पर उसका difference नहीं करेंगा लेकिन हाँ उसके जो content है उसमें शामिल हो सकता है वो brief में discuss करूँगा mostly यह option आता है जब भी self-directed को कि learner centered approach है self आगया self mean learner स्वेय निर्देशित सीखने की गतिविदियां आप अब यह जो color किये गए है इनको circle जा underline की लिजिए जो हिंदी वाले हैं जो English वाले हैं वो यहां पर इसमें होता क्या है self-directed learning बे ownership बच्चा खुद सब कुछ करता है teacher जो है minus हो गया primary charge of planning बच्चा जो learn करना है उसकी planning खुद करेगा और evaluation खुद करेगा और learning experience खुद decide करेगा ओके सारी learning वो अपने हाथों में ले लेता है तो अगर आपको option में ऐसी चीज़ दिखाई देती है बेशक वो pedagogy of social science में हो maths में हो science में हो जा किसी और में हो ऐसा कुछ दिखाई देता है तो उसके right होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है और वर्ड है जो self-directed learning से related है initiative लेना बच्चा जब initiate लेता है अच्छा initiative with और without help of other अगर किसी की help लेके भी वो initiate करता है कोई activity learn करने के लिए पहल करता है यहां पर हिंदी में आगे चलके होगा तो help जब लेता है तो भी वाइगास्त की की जो socio-cultural theory के मताबक वो बिलकुल ठीक है अच्छा अपनी diagnose करता है अपनी needs को diagnose करता है hypothesis needs को diagnose करता है goal जो है उनको formulate करता है अपने जो resources हैं उनको identify करता है अगर ऐसी कुछ option आपको दिखाई देती हैं कि इस option में ऐसी कुछ idea शामिल है तो उसके right होने की संबाबना लगबग 100% है दूसरी तरफ wrong other director other कौन होगा वो parent direct करते हैं जब teacher direct करते हैं कोई बताता है कोई goal set करता है कोई resources set करता है कोई lesson plan करता है वहाँ learner कुछ नहीं कर रहा पैसिव है और सिर्फ सुन रहा है जो कहा जा रहा है वो कर रहा है वो option हमेशा ही गलत होंगी इसमें main center क्या है traditional content centered practice जिसे हम textbook centered जहां subject centered भी कह सकते हैं where the teacher is bearer of knowledge जिसमें यह माना जाता है कि सारा ही घ्यान teacher के पास है हिंदी वाले बच्चे यहां से note कर ले और self-directed learning अगर word नहीं use किया गया तो जो बच्चा खुद के resources identify करता है अपनी strategies learning करने की खुद बनाता है यह central idea है self-directed learners have choice, voice and autonomy सुतंतर ताकि उन्होंने क्या करना है they design, manage, lead their own learning यह central से central idea है इसको note जरूर कर लीजिए need and interest अपने personal need and interest के base पर वो experience जो करना चाहता है उसको prefer करेगा दूसरा इससे related word है self-regulated learning self-regulated learning school में use की जाती है वो जो self-directed है school के बाहर भी use हो सकती है अच्छा self-regulated और directed में similarity है इससे related एक question बहुत खास करके जो state level के test है उसमें जरूर पूछा जा सकता है कि self-regulated learning को का model best किसने develop किया तो उसको अतरा आएगा zimmerman यह याद करना है तो यह metacognition से बहुत ज्यादा reflection से बहुत ज्यादा कि जो आप learn कर रहे हो उसी पर सोच रहे हो thinking about thinking से बहुत ज्यादा related है लेकिन उससे यह comprehensive है क्योंकि इसमें cognition और emotions दोनों आसपेक्ट एवन सोचल आसपेक्ट भी self-regulated learning में शामल है इसका central idea क्या है self-regulated learning इसे cyclical process number एक और where the student plans for task खुद plan कर रहा है डिरेक्टर में भी यही हो रहा था monitor evaluate खुद करता है अपनी performance को तीसरा reflect करता है on the outcome result जो आए है उसकी learning के यह मेशा right answer होंगे question पूछा जा सकता है self-regulated learning के three phases for thought first है performance second self reflection third यह कुछ नहीं है जैसे metacognition में इसको central बनाएए आप performance यह आप text book को text chapter को जड़ टास्क को याद कर रहे हो जहाँ learn कर रहे हो यह उससे पहले का है यह text book उसके बाद का है most important यह definitions है self-regulated learning की यह है directed self-directed learning तो इसका नाम जो है इसका यह question पूछा जा सकता है जिमर्मान पहले बता के आया हूं और इसमें central idea यह yellow जो color किये हैं that they are learner metacognitively, motivationally and behaviorally active participant in their own learning process यह तीन और इसमें central क्या है metacognitive दूसरी तरफ यह definition आप read कर सकते हो और directed, self-directed learning अगर यह पूछा जाता है तो यह नाम novels 95, right answer इसका यह होगा यह बाते repeat हो चुकी है self-regulated learning और self-directed learning दोनों में जो similarity है वो यह चार point है, यह क्यों बनाए हैं? क्योंकि यह always ठीक होगे अगर goal-directed behavior किसी option में है, वो हमेशा right होगा metacognitive abilities को indicate किया जा रहा है, वो right होगा active participation है, बहुत ज्यादा right होगा intrinsic motivation हमेशा right होगा जिसमें बच्चे के interest, जा enjoyment है enjoy करता है बच्चा, वो activity, वो intrinsic motivation हमेशा ही right होगा next है deep learning, surface learning naturally है कि deep learning हमेशा right answer होगा surface learning wrong answer होगा लेकिन ये word टेट में use नहीं किया जाते है इनके indicator यूज किया जाते है अब deep और surface learning में फरक क्या है वो वही रहेगा जो constructivism, behaviorism जा constructivism, cognitivism कर रहेगा उन में से main क्या है, इन में से आपको बताता हूँ number 1, deep learning में learner intrinsically motivated होगा higher order cognitive skills यूज होगी previous knowledge से relate किया जाएगा schema जैसे प्याजे की थियूरी में ये extrinsically motivation होगा interest नहीं है बच्चे का पढ़ने में जो उसको forced, compelled किया जाएगा पढ़ने के लिए ये गलत होगा focus नहीं पर होता है reproducing only those part of content required to complete the assessments जो exam में आएगा उसी को याद करना है बच्चे के interest को नहीं देखा जाता है facts को memorize करने के लिए कहा जाता है अब वो उस method की list है जो TET में से ही मैंने निकाले है जो lower माने जाती है मैं lower कह रहा हूँ it means इन में से probably 95% वो गलत ही होते है उन में ये बात हो चुकी है stimulus response association वाले repetition word जहां आता है drill word आता है trial and error ये wrong वाले ही माने जाते हैं और storytelling storytelling क्यों poor माना जाएगा storytelling जो है सोटे बच्चे को लिए फाइदमन्द हो सकता है अगर comparatively दूसरी जो option है उन में repetition वगारा ये stimulus response ऐसा कुछ आता है क्योंकि storytelling क्यों पूर क्यों है क्योंकि teacher ने tell करना है बच्चों ने सुनना है अच्छा ये क्यों है क्योंकि इससे interest बन जाता है तो this is one way process Demo station Demo station लगब मिदर और आगे चलके आपको बताता हूँ Demo station 80% negative माना जाएगा लेकिन option इसके साथ क्या होता है discussion होती है Demo station में फिर ये positive बन जाएगा अच्छा डाइडेक्टिक ये भी wrong option या lower methods में माना जाता है Hindi में आप यहाँ से note कर सकते हो अगर drill का मतलब नहीं पता तो आप देख सकते हो कि memorize करने की एक टकनीक है जिसमें repeat किया जाता है knowledge paste repetition ये word मैं बार बार कह चुका हूँ ये हमेशा ही गलत होते है अच्छा इस slide को ध्यान से देखना है ये correct option है ये बात सही है ये wrong option है ये भी बात ठीक है अच्छा इसमें जो ये list बनाई गई है वो है उपर वाले relatively teacher centered है लेकिन teacher centered में अच्छे method है blended learning का concept आपने सुना होगा blended learning क्या है जिसमें offline, online जहां digital और face to face teaching दोनों को blend जोड के पढ़ाया जाता है उसमें बहुत popular technique जो चल रही है इसको correct option में इसलिए रखा है बेशक ये teacher centered है ये correct में आ सकती है क्योंकि ये ICT based better technique है यहां पर high tech भी लिखा हुआ है flipped classroom है कि पहले आप कोई concept जो teach करना है उसका video बच्चों को send कर दते हो बच्चे video देखे class में enter होते हैं उसके बाद उसकी elaboration उसकी discussion जा उसके learn किये concept पर metacognitively, reflectively जो बात की जाती है concept को elaborate किया जाता है अगर flipped classroom से के साथ ये वाले option है तो ये बाद याद रखनी है जैसे जैसे मैं down जा रहा हूँ वैसे वैसे learner centered approach जां methods हैं तो it means down वाले ये ज्यादा learner centered हैं लेकिन इसको positive माना जा सकता है बाकी आपने compare इन से करना है अगर flipped classroom है तो और दूसरी तरफ option direct instruction है जिसमें technology का लोग परियोग होता है और ये teacher centered है ये भी teacher centered है तो आप right answer इसको चुनोगे next है Socratic questioning involve the teacher's facilitation of critical thinking देखिए क्योंकि Socratic method से questioning से बच्चे की critical thinking developed होती है इसको use होता है that is why on the basis of this hot skill ये right option में इसको रखा गया है ये याद रखना है कि teacher का role बड़ा important है teacher centered approach से माना जाता है ये question भी पूचा जा सकता है कि flipped classroom क्या है high tech है low tech है learner centered है teacher centered है इसको combination भी हो सकते है flipped classroom high tech है और teacher centered है Socratic questioning teacher centered है लेकिन critical thinking को develop करें उसके बाद और involve जो learner जिसमें engage हो जाता है student engagement word भी यूज किया जा सकता है उसमें best five level है यहाँ पर मैंने discuss नहीं किये five level है और top का level क्या है authentic student engagement जिसे real situation में according to constructivism बचा बचे को अंगेज किया जाता है है रियल प्राब्लम देखो नेक्स है discussion discussion यह जो अब learner centered approach की तरफ हम बढ़ने लगे हैं discussion को आप जो social constructivism की एक टकनीक मान सकते हो उसके बाद है case based learning जा case study यह हमेशा ठीक होगा यह हमेशा ठीक होगा collaborative learning जिगसा इसकी एक टकनीक है यह भी सीधी पूछी जा सकती है जिगसा का समंद किस से है collaborative learning से है वो उसकी एक main technique है अच्छा यह हमेशा ठीक होगा social constructivism के सारे answer right होंगे अच्छा inquiry based learning यह बहुत याद रखना है inquiry pedagogy भी यहाँ शब्दा सकता है यह उनसे भी अच्छा यह highly constructivist approaches है problem based learning अब देखिए real problem के base पर जो learning हो रही है project based learning whole hearted mean आप उसमे emotionally भी engaged हो socially भी engaged हो cognitively भी engaged हो और learning by doing physically भी engaged हो that is why project को top पर रखा गया है इसके उल्ट जो option गलत होंगी transmission of knowledge आगे चलके फिर बात आएगी transmission of knowledge यहाँ पर teacher one way process ready made knowledge बच्चे को सीधी provide करता है content based इसी को समझना है क्या होता है तो one way communication knowledge इसी को समझना है lecture method इन में से कोई भी option हो सकती है यही आ रहे है और showing and telling one way process description one way process of factual knowledge one way process और without thinking जो है exercise copying from board board से हैं आपने note करना है कोई thinking नहीं critical thinking horse इसमें शामिल नहीं है copying from book एक book दी दीगी है उससे note करना है यह probably सारे option weak माने जाते हैं teaching learning process में यह higher order thinking skill develop करते हैं that is why इनको हमेशा ही हमेशा ही ठीक मना जाएगा आजगे टेट में हिंदी वाले यहां से note कर सकते हैं इनकी photo ले सकते हैं यहां याद रखना है कि यहां से बहुत से केस सहयोग पूरण सीखना पूशताश समस्या अधारत सीखना प्रयोजना अधारत सीखना यह best method of teaching गिने जाते हैं और direct instruction में ग्यान का संचार एक तरफा ग्यान का संचार व्यक्यान दिखाना बताना विवरन तथ्यात्मक ग्यान ब्लैक बोर से नकल मारना देखिए नकल यह शबद सॉक्रेटिक यह देखना है कि अगर इन से बाकी option इन में से डाली गई है तो right answer इन में से होगा अगर इन में से डाली गई है तो सॉक्रेटिक right answer हो सकता है इस order में है flipped learning यह भी use हो चुकी है अच्छा लेक्चर और interactive lecture में से आप interactive lecture को right answer मानोगे हना lecture से worked example को आप better मानोगे इसको एक order में समझा जा सकता है यह more student directed है इधर वाली यह more teacher direct next है expeditionary learning दो word है जिन में confused हो सकते हो expeditionary यह यह यलो वाला लेलो okay expeditionary दूसरा है experiential learning दोनों ही positive response है इधर wrong response नहीं है Hindi में लिखे गए हैं एक और answer आपका है expeditionary learning को developed किस ने किया तो उसका answer आएगा कर्ट हन ने दूसरा यह है दूसरी इससे related जो experiential learning है जिसके four steps है हना यहां से learn कर सकते हो four steps पूछे जा सकते हैं यह repeatedly पूछा जाता question है right answer होता है लेकिन यह develop किस ने किया यह अगर पूछा जाए तो cob ने इसी के base पर उसने चार learning styles बताए थे एक तो learning style होते हैं perception waste, visual, auditory, kinesthetic, visual वो आगे, visual verbal और visual non-verbal ऐसे चार बन जाते हैं लेकिन यह learning styles कौब के अलग हैं जिसमें feeling watching जिस learning style का नाम क्या है diverging और दूसरे का नाम है thinking and watching, assimilating और तीसरे का नाम है converging इसके बिलकुल उल्ट और assimilating के बिलकुल उल्ट accommodating प्याजे के यह दो concept हैं तो यह इससे related आपको question पूछे जासे दूसरा personalized learning यह पिछले वीडियो में बात हो चुकी है individualized learning, personalized learning, differentiated learning जब आपकी approach ने बच्चों में exist जो कर रहे है individual differences जहां individual variation जहां diversity को address करना है उनको सामरे रखते हुए lesson planning करनी है तो इनकी ज़रूरत परती है individual बच्चे का ध्यान रखा जाता है लेकिन तीनों में difference है वो पीछे हो चुका है व्यक्तिकृत शिक्षा, right answer होगा, game based learning ये क्यों positive माने जाता है इसमें एक तो game के principle apply किये जाते हैं इसमें healthy competition होता है, बच्चे engage हो जाती है, immediate reward इसमें बच्चे को मिल जाता है कि for example, game है, learning के साथ जोड़ा हुआ है, तो ये शब्द को जोड़ना है, तो immediate आपको इतने marks मिल गए, तो reward immediate मिल जाता है blended learning के पीछे बात करके हैं, offline, online, दोनों को club करके use करना है, flipped learning इसका एक पार था universal design for learning, घबराना नहीं है, universal design means class या school में जितने बच्चे हैं, सभी को सामने रखते हुए, सभी की needs को पूरा करने के लिए universal design जो तियार किया जाता है, inclusive education के साथ जोड़ के इसको easy ली समझा जा सकता है तो हिंदी में है खेल अधारत, digital और online, देखिए, इसकी translation क्या हुई है, blended learning की translation, digital और online media के माध्यम से होने वाला अपचारिक, शैक्षनिक कारेकरम, ये blended learning की परिभाशा है, अच्छा, learning के लिए universal design ये हो चुका, ये repeated है, most लेकिन common, जो approaches हैं, शुरू में बात करके आया हूँ, learner centered, इसके इलावा, use किया जा सकता है, child centered, experience centered, community centered, action centered, और एक word use किया जाता है, pupil, pupil centered, ये सारे ही, right, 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 अच्छा, इसके उल्ट ये बात हो, चुके है, transmission, transmitter, जैसे कि signal send किया जाता है, ऐसे ही words send किया जाती है, images send किया जाती है, class में, ये दिखा के, ये भी signal send है, किया जा रहे है, ये भी transmission हो रही है, YouTube पर mostly transmission ही हो रही है, क्योंकि आप interact बहुत कम करते हो, interact करते हो, बहुत limited होता है, critical thinking के लिए time ही नहीं मिलता, आपको right answer पर focus करते हो, ये ऐसी परोच है, behaviorism की वो परोच है, अच्छा, text book centered, इसके उल्टा आएंगे सारे, ये बहुत ही जरूरी है, knowledge centered, subject centered, content centered, teacher centered, सारे wrong answer की options ये गिनी जाती है, हिंदी में, शिक्षारती के इंदरित, बाल के इंदरित, अनभव के इंदरित, समुदाय के इंदरित, कारवाई के इंदर है, ग्यान, विशे, समगरी, शिक्षक के इंदरित, पाठपुस्तक के इंदरित, ये बाते हो चुकी है, अच्छा, ये रॉंग option है, word थोड़े variation है, इसलिए दुबारा लिखे है, teacher oriented है, वहाँ पर था centered, knowledge oriented, सब्जेक्ट oriented, textbook oriented, इंदी में हो सकते है, शिक्षकोन मुखी, ग्यानों मुखी, विशे, होन मुखी, पाठपुस्तक को मुखी, अच्छा, ये लंबी list है, सारी list को अपने note नहीं करना है, यहाँ पर brief में central word सिर्फ बताऊंगा, उनको note करना है, ये जो है, जैसे project method, अच्छा ही गिना जाएगा, brainstorming always, क्योंकि different new unique ideas को generate करने के लिए, answer इ करना है, उसका divergent thinking को develop करना, जा creativity को develop, case study, पहले भी आ चुका है, class project, project शब्द ऐसे है, individual project हो, social project हो, class project हो, हाँ, social project जो अगर आता है, तो उसको prefer कीजिए, वहाँ पर learning ज्यादा बेटर होती है, क्योंकि वगास्त की apply हो रहा है, collaborative learning आ रहा है, mural, meaning भी यहाँ बताया गया है, piece of graphic artwork that is painted and applied directly on wall, बचों को ऐसे काम दिया जाता है, तो ये right answer ही है, ये वाला एक right answer हो गया, project वाला right, सहयोग अत्मक और mural, वर्तमान गटनाओं पर प्रशन उत्री, mural का mural ही यहाँ यहाँ पर, debate, क्योंकि विचारों को critically analyze किया जाता है, discussion groups, focused group discussion, and discussion is very important word to identify right response, dramatization, plays, skates, role playing भी आजाता है, ये right response, इदर है वाद विवाद, मेरे खल्बे हिंदी में आप खुद देख लिए, चर्चा समूख, चर्चा is important, नाट के करन, नाट के करन इसलिए important है, क्योंकि आपके जो, synthetic mode of learning है, learning by doing, शामिल है इसमें, फिर group discussions है, हो चुका, hands-on activity, जो बच्चों ने अपने हाथों से काम करने है, individual project हो चुका है, interviewing, इसको encircle कर लिजिए, white वाले note कर लिजिए, यहाँ पर, journaling, the very important, constructivism, या cognitive constructivism की एक strategy है, जिसमें, journalism होता क्या है, यह अगर आता है, तो right response ही होगा, keeping a record of your personal, record of experience, आपने कोई experience किया था, उसको अब daily एक diary में लिखते हो, आपने नए ideas, जो आपने collect किये हैं, उसको लिखते हो, आपकी reflections को लिखते हो, कि उस experience पर जो सोचा था, कि मैंने ये गलतियां की, ये अच्छा काम किया ये मैंने नई strategy learn की, आगे से मैंने इसका ध्यान रखना है, आपकी feeling, यार मुझे डर लगा, इस बात से मुझे डर लगा, इसे यहाँ पर confidence बहुत था, ये insights, जो आप total conclusion बनाते हो, अपने experience का, ये सारे ही आप किसी diary में लिखते हो, और जरूरत पढ़ने पर उसको देखते हो, तो वो deep learning की तरफ आपको लेके जाते हैं, तो journaling जो है, right response होगा, इसकी जावगा पर reflective journal भी हो सकता है, reflective diary भी हो सकता है, reflective word ज्यादा जरूरी है, लेकिन journaling in itself explain करता है, जो general कौन कौन से हो सकते है, reflective भी हो सकते हैं, daily भी हो सकते हैं, अच्छा, laboratory experiment हमेशा ही रहेगा, right answer, learning contracts, एक student और एक teacher, teacher एक बच्चे के साथ एक वादा ले लेता है, कि आप ये ये काम इतने दिनों में ऐसे कर लोगे, उससे personal contact करके, जो जब teacher किसी को personally ऐसे मिलता है, और वो वादा ले लेता है, तो बच्चा motivate होके, teacher के कारण वो काम अच्छी तरह से करता है, उसकी performance बैटर ह हो जाती है, math games, अच्छा panel discussion बार बार आ गया, peer partner learning, ये important है, problem solving activities, pragmatism, behaviorism, sorry pragmatism, जहां उसका जो है, john dv, progressive education, उसका central idea, reflective discussions, दोनों ही word important है, research, ये नया word आया है, uncircle कर लीजिए, role playing, science fairs, इसमें से जो white वाले हैं, आप note कर लीजिए, student portfolio, very important, portfolio, portfolio collection है, किसी बच्चे के meaningful learning works की progress की, इतनी बात है, मान लीजिए, जैसे इशान तारे जमी पर उस बच्चे ने art की इतनी variety में काम किया, और अमीर खान साथ घर जाके उसको systematically study करते हैं, तो वो उसका portfolio है, जिससे, अच्छा, portfolio में सारे जो articles आपने बनाएं हैं, जो आपकी achievements ह हैं, diaries हैं, records शामल नहीं किया जाते हैं, हर काम को represent करने वाला एक जो नमूना है, वो शामल किया जाता है, और उसको fss किया जाता है, portfolio, अच्छा, student presentation, बच्चे के द्वारा presentation दी जाती है, किसी content पर, student conceived project, project फिर important, think tag toy, इसकी definition ही लिखी है, is a strategy that allows student to choose how they will show what they are learning by giving them the variety of activities, so constructivism से पहुत ज्यादा match कर रही है, कि बच्चों ने खुद शो करना है, कि उन्होंने क्या-क्या learn किया है, और variety of activity में participation के लिए उनको मौका मिलता है, इसको prefer करेंगे as a right answer, अच्छा, use of community, local resources, always right answer, video creation, कुछ भी creation हो, video के इलावा करेटिविट है, वो भी right answer आपका गिना जाएगा, अच्छा, कुछ और strategies हैं, पहले repeat भी हो चुकी है, experiential learning, कॉप का model जो दिखाया था न, ये वो वाली है, blender learning हो चुका है, student-centered learning हो चुका है, reciprocal teaching और learning, वाइगोथ की, वाइगोथ की, की social constructivism के बेस पर, वैसे ये reading text के लिए, reading, reading के लिए best strategy मानी जाती है, concept-based learning, ये भी positive right answer गिना जा रहा है, अच्छा, कुछ model है, जो के, जिनके नाम आते हैं, और अच्छे model गेने जाते हैं, ये word हमेशा ही right रहेगा, क्योंकि ये सीधा inductive approach, जो है, constructivism की suggested है, आगे चलके इसकी बात करते हैं, general example से, sorry, particular example से, generalization की तरफ बढ़न हैं बच्चे को, और इसी पर based है, ये model cam, concept attainment model, अगर पुछा जाता है, तो brunner के द्वारा, ये दिया जाता है, अच्छा, इस concept attain model में, positive or negative example, जो concept आप teach करना चाते हो, उससे related, एक तरफ example दी जाएगी, और दूसरी तरफ उस concept से confusing, बट उस concept की नहीं example दी जाएगी, इस exercise स अच्छे बच्चा, दीरे दीरे concept की तरह बढ़ता है, ब्रूनर, जे रॉम, ब्रूनर, डिस्कवरी लदिंग की तियोरी जिनों ने दी थी, और अमेरिकन, ये psychologist थे, एजुकेशनिस थे, ताबा model, ओके, ये अच्छे गिने जाते है, आसुबल model, एंड सुच्मन inquiry, inquiry word को important ही समझना है, inquiry, जहां भी आता है, attack as a positive, उसको लेके चलना है, तो वो model जो है, नेचली, fundamental theory के base पर बने हुए है, उनको positive लेके चलना है, focusing on goal and process, इस बात को ये ध्यान से समय ले, ये मैंने उसी में से उठाई है, टैट में से, focusing on goal, goal पर भी focus कर रहे हैं और process पर भी focus कर रहे हूँ, और दूसरी तरफ option है, focusing on goal rather than process, जो constructivism है, वो learning process को ज्यादा important देता है, learning process में क्या होती है, errors हो जाती है, errors को importance constructivism ने दी है, लेकिन behaviorism ने right response पर focus किया है, कि right response बच्चे को learn करवाना है, लक्ष और प्रकेरिया पर ध्यान के इंदरित करना, ये ठीक होगा अगर दोनों पर है, ठीक इसलिए है क्योंकि प्रकेरिया पर ध्यान किया जा रहा है, लेकिन प्रकेरिया की बजाए इसको ignore किया गया, और आप ने goal पर, लक्ष पर ध्यान के इंदरित किया है, that is why ये option गलत हो जाएगा, next, lesson planning for heterogeneous, ये word बहुत important है, इससे related word आपको बता दू, यहाँ पर है, विश्म, विश्म कक्षा, विश्म, हाना, heterogeneity means differences, diversity, हाना, dissimilarity, अच्छा, ये किसी के base पर होगी, for example, gender के base पर, अगर class में लड़के और लड़कियां हैं, तो heterogeneous है, अगर class में high average, low intelligence के बच्चे हैं, तो heterogeneity है, अगर class में जो physically, mentally, visually, disabled भी हैं, normal भी हैं, तो heterogeneity है, ये जो differences हैं, इनके लिए ही हमेशा lesson plan होना चाहिए, इसके विरुद्ध में जो wrong option होगी, वो है homogenous, same, तो some root, ये गलत हो अगर आप सभी बच्चों को, ये inclusive, पिछले वीडियो में discuss भी होगा है, inclusive education के against है, inclusive education ने इस model को लेके चलना है, कि heterogeneous class को समझा जाए, multilingual, multicultural classroom, इसकी बात, new education policy ने बार बार की है, तो यहां पर आगे चलते हैं, teaching learning process में कुछ emotional tones हैं, उनको जरूर हर हालत में समझ लेना चाहिए, वो emotional tone क्या है, अगर आप affection वाला जो word आ रहा है, love, affection, regard, ये वाले, ये तो रॉगर्ज ने, unconditional love की बात की है, रॉगर्ज ने, humanism में वो आते हैं, और understanding the learner, ये तो paper का नाम भी है, understanding the learner, learning process, learning environment, तो ये हमेशा right answer होंगे, अगर understanding है, किसी चीज़ की, teacher understanding कर रहा है, तो वो better right answer है, प्यार positive emotion सारे दिखा रहा है, तो right है, इसमें positive emotion में और क्या है, अगर learning, classroom learning, joy और enjoyment है, very good, ये बार बार शब्द 2020 policy में यूज किया गया है, एक वीडियो उसी पर बनाऊंगा, जिस में national policy, national education policy 2020 में जो pedagogical method suggest किये गया है, हमेशा ही right answer होंगे, वो अगला वीडियो होगा, नीचे link दिया गया है, वो देख सकते हो आप, अच्छा self confidence, self efficacy, एक confidence है, सभी area में आप कितने assure होते हो, कि मैं ठीक कर रहा हूँ, एक है special field में, for example, academic field में आप confident हो, लेकिन आप stage पर अच्छा न side feel करता है, कि उसने achieve किया है, हसना है, टीचर ने हसाना है, यह एक जो बच्चे like करते हैं, उस टीचर को ज्यादा like करते हैं, जो हसता हसाता है, smiling रहती है, kindness है जरूरी है, interest, hope, inspiration, और positive attitude, very important, इन में से अगर एक ही word यूज़ करना हो, love और positive attitude, positive attitude towards subject, towards learner, जा student, towards society, towards profession, चार मैंने बोली हैं, यह positive होने चाहिए, इसके उल्ट क्या हो सकता है, सारे negative emotion, teacher को इससे expect किया जाता है, कि वो negative emotion ना, use करे, rebuke, डांटना नहीं है, ignore नहीं करना, किसी भी बच्चे को ignore नहीं करना, reprimand यह use किया जाता है, snubbing है, नहीं करना, डर नहीं देना, anxiety नही नहीं देनी, stress नहीं देनी, shame feel नहीं करनी, aggression शूर नहीं करना, negative attitude, किसी caste, creed, gender, female, third gender, किसी के प्रती भी, negative attitude, subject के, learner के, society के प्रती negative attitude नहीं होना चाहिए, यह सारे lower rank के हैं, और wrong इनको गिना जाएगा, यह सारे wrong option है, अब यह याद रखना है, ध्यान से option साथ में देखना है मान की कृत अगर वर्ड आता है, इसकी friction का प्रयोग किया जाता है, जैसे standardized intelligence test, standardized achievement test, standardized aptitude test, standardized creativity test, यह वाले जो test हैं, इनको discourage किया जाता है, क्योंकि यह behaviorism की देन है, तो standardized जहाँ पर बच्चे diverse हैं, difference need के हैं, वहाँ पर standardized common जो test नहीं लगाए जाएंगे, वो बच्चे की need के according testing, testing होगी, that is why यह गलत होगा, अच्छा, setting same goal, यह गलत होगा, same standard, गलत होगा, for all students, सभी चात्रों के लिए, मानक, चात्रों के लिए, समान लक्ष, निर्धारत करना, गलत होगा, नैदानात्मिक मुल्यंकन के बिना शिक्षन, diagnostic assessment के बिना, यह गलत होगा, diagnostic means कि आपने positive बच focus करना है, उसके बाल negative, negative नहीं कहना, उसको error है, weakness है, limitation है, जो आपने identify करके remove करनी है, बच्चे को आके लेके जाना है, that is why diagnostic पर, ignoring, ignoring word अपने आप में, देखिया कि यह option एक दम गलत से होगई, ignoring diversity, ignoring disabled, ignoring weaker section, ignoring caste related learner, यह सारा कुछ गलत होगा, ignoring individual differences in class, यह गलत होगा, वर्ग में विविदता, विविदता या व्यक्तित्व को भिनताओं को अपेक्षा करना, उसकी, तो यह सारे answer, जो option है, word है, note करने है कि गलत है, यह repeated है, maxims को follow करना, अच्छी teaching की निशानी है, तो वो maxim कौन से है, आम तर पर question आते है, local से global, naturally है कि आप पहले world history पढ़ाओगे, जहां अपनी local city की history पढ़ाओ, अपनी state की history पढ़ाओ, उसके बाद इंडिया की history पढ़ाओ, उसके बाद आप world history पढ़ाओगे, so local to global, इसकी example है, कैसे ही जाना है, अगर option global से local है, तो वो गलत हो गया, अगर local से global है, तो वो सही हो गया, global से local है, वो गलत हो गया, यह देख ले ना, यहां पर मैंने word अगर गलत बुल दिया, from concrete to abstract, concrete sensory होता है, जो ग्यान इंदरियों से, अब जिसको touch कर सकते हो, देख सकते हो, चूँ सकते हो, चूँ नहीं, सुम सकते हो भी, अच्छा, यह कहां से word आ रहा है, ध्यान से देखना, प्याजे की first stage, second stage, third stage, यह third stage प्याजे की आगी, और fourth stage, यह वाली fourth stage आगी, इस से इसकी तरफ बढ़ना है, हाना, concrete से abstract, abstract से concrete की तरफ नहीं बढ़ना, जब abstract stage पर बच्चा पहुंच चुका है, आप concrete का प्रयोग कर सकते हो, लेकिन जब concrete stage पर है, बच्चे का आप abstract ideas उनको teach नहीं करोगे, यही उसने principle of readiness में प्याजे ने बताया था, अच्छा, अब अगर आता है, इसको रब कर लें, अगर आपको option है कि teacher एक move कर रहा है, from concrete to abstract, तो वो right होगा, अगर वो abstract से concrete की तरफ आ रहा है, ज़ा abstract से abstract की तरफ जा रहा है, ज़ा concrete से concrete की तरफ जा रहा है, वो गलत होगा, यह note कर लेना है, अमूरत, concrete से अमूरत की तरफ जाना है, तो यह same ही होगा, known से unknown, यह कैसे है, यह भी प्याजे से ही है, प्याजे ने क्या कहा था, known previous knowledge, जो क्या था, क्या था बच्चे का schema, previous knowledge, previous knowledge से new knowledge को जोड़ना है, तो जब previous knowledge से new knowledge जुड रही है, तो वो assimilation हो रही है, तो जब assimilation नहीं ह है dissimilar knowledge है तो फिर discolibration होता है disbalance होता है उसके बाद बच्चा अपने schema को new concept object है उसके base पर इस previous knowledge को change ही कर लेता है जिसको बोलते हैं accommodation accommodation ठीक है यह different video में बैस समझाए गए हैं इसलिए यहां पर detail में नहीं बताया जा तो जो बच्चा जानता है उसको base बना के lesson rank कीजिए unknown की तरफ लेकिजिए तो right answer क्या होगा known से unknown अगर unknown से known की तरफ है तो वो wrong response होगा अगर unknown से unknown की तरफ है वो भी wrong होगा अगर non से non की तरफ है वो भी wrong होगा जैसे डियलेड बियलेड वाले कई वो टोपिक ले लेते हैं जी प्यासा का बच्चों को पता है प्यासा का नोन से नोन की तरफ जा रहे हो कुछ नया बढ़ा हो गई नया लेके जाओ from simple to complex हाना जो bloom की taxonomy है वो भी ऐसे बनी हुए simple से शुरू होती है complex की तरफ जा रही है पहले simple चीजे उसके बाद complex इसको भी ऐसे समझना है यह right है इसको रब कर दो simple से यह complex ठीक होगा complex से simple अगर आते हो तो गलत होगा complex से complex गलत होगा simple से simple जो होगा वह भी example पहले आप noun पढ़ाते से पहले जैसे आप पहले example देखो यह क्या है बुक है यह चौक है यह मंदिर है यह लड़की है गीता है तो यह word collect कर लिए उसको उनको analyze फिर करते है ऐसे नहीं है सीधी generalization पर पहुंच गए तो पहले example हना वह particular होंगी ज्यादा होंगी specific होंगी word क्या हो सकते specific examples particular examples उनको analyze किया और उसके बाद conclusion पर पहुंचे conclusion की जगह पर definition भी हो सकता है it means example to definition आता है तो भी inductive है example to principle आता है तो भी वो ठीक है example to law जो science में होते है discover करने हैं तो वो भी ठीक है अब example की जगह पर case भी हो आ सकता है case भी आ सकता है और instance भी आ सकता है अगर example से particular example से आप general conclusion की तरफ बूट कर रहे हो तो यह inductive approach है inductive approach याद रखने का तरीका क्या है मैंने example की यह भी वोवल है example भी वोवल है inductive भी वोवल है ठीक है इसके उल्ट क्या होगा जो यह तो हो गया पी से जी ऐसे भी पूछा जाता है particular से जनल इतना भी पूछा जाता है अगर आप जी से जनल जो conclusion निकाला है उसको particular case पर apply करके problem solve करना चाहते हो ऐसे मोग करता तो इसके बिसको उल्ट हो गया यह हो गया deductive deductive पर यह वोवल नहीं आ रहा that is why इतना याद रखना है कि e for example जहाँ instance instance से तो i आ जाती है i को i से ही जोड़ लीजिए inductive क्या है यह process है तो इसमें word कौन से यूज के जाते हैं वो आपको बता दिया है from particular to general हना यह वर्ड भी अभी बता दिया P to G अच्छा इस approach को क्या विया कहा जाता है इसको ही सारी को inductive approach यह बात हो विदी तो याद करने का पंजाबी हिंदी आपकी भाषा में है तो जब जिसमें vowel पहले स्वर पहले आ रहा है यहां स्वर पहले आ रहा है वो अच्छी विदी है और इसको match करके भी आप समझ सकते हो अच्छा अगले जा इसके synonymous इसमान अर्थी use किया जा सकते हैं जो right option होगी situation उसका authentic situation real situation यह word हो सकते है real setting हो सकता है real environment हो सकता है contextualization यह word हो सकता है यह हमेशा ठीक होंगा इतने word मैंने बोले है यह लिख लिजिए इसके उल्ट decontextualization अगर होता है यह हमेशा ही गलत होगा तो group work better होगा right option है अगर आपको तीन चार option है उसमें group work एक है तो right option group work वाला होगा individual work वाला relatively lower होता है ठीक cooperative learning बहुत जादा repeat हो चुका है लेकिन इसके विरुद में क्या है competition या competition learning लेकिन game learning की बात की है वहां पर healthy competition होता है लेकिन number one corporation ने ही रहना है उसके बाद healthy competition और competition एक वक्त में बाद में जाके विरोध debate conflict में बदल जाता है that is why विरोध में विरोध को जो classroom teaching learning है उसमें सही नहीं माना जाता अच्छा grouping जो है अगर small grouping जो corporate learning है वो better समझी जाती है यह हमेशा ही गलती होगी कि ability based grouping होगी आपने heterogeneous grouping आगे चलके आ जाएगा जो diverse group बनाना है for example एक में लड़की है एक में लड़का है एक में high IQ वाला है जहां एक intelligence वाला है dominant कर ली है दूसरे learning style का domination है तो ऐसे different ability वाले बच्चों का group बनाना है और small बनाना है यह सही होगा दूसरा ability based पर है कि आपने सभी high IQ जा high achievement जिनका score maths में ज्यादा है उनका एक group बना दिया ऐसे नहीं बनेगा यह बिल्कुल गलत हिंदी वाले यहां पर note कर लें तीचे से thinking based activity एक तो activity है doing है लेकिन thinking नहीं है thinking is more important activity से भी important thinking है अच्छा memory based cognitive बाला memory based activity है तो वो गलत होगी heterogeneous grouping पीछे बात करके आया हूँ heterogeneous का कोई अधार होगा for example gender gender के base पर boys girls ability हो सकती है high achiever high achiever बच्चे जिनों के score ज्यादा है average of achiever और lower achiever हाना तो ऐसे 3-4-5 का group बना दिया यह heterogeneous group होगा यह better perform करते है विश्मस मोही करन यह सही है हाना सोच यह वाली सही है गती विदियों की किसमे विभिंता यह वाली ठीक है उदर गलत क्या है समरिती बेस्ट सजाती है समू सेम सभी लड़के कठे कर दिये homogeneous mean यह इसकी बात कर रहा हूँ सभी boys का group बना दिया सभी girls का group बना दिया तो यह गलत होगा metacognitive exercise हमेशा राइट होगा reflective exercise राइट होगा इनमें फरक है यहां नहीं समझाओंगा reflection और metacognition बार-बार यूज होगी experience based activity अच्छा अगर यह तीनों आ जाएं मान लिजिए experience और reflection आता है तो reflection number one है जान डेवी ने कहा था experience पर बहुत जोर दिया था लेकिन कहते हैं उन्होंने कहा था कि अगर reflective नहीं है reflection नहीं करवाई जाती तो experience भी कामका नहीं है तो यह यहां पर हिंदी में note किक करेंगे झाल प्रेज कर रहे हो अपको अत्य लगेगा लेकिन एक्स्तरणल मोटिवेशन यह एक क्वेशन आसकता है प्रेज किंग धर ने प्रेजी की क्या वह इंट्रेंजिक है जा एक्सटेंजिक मोटिवेशन एक्स्टेंजिक है तो work from money के लिए करते हो grade के लिए, chocolate के लिए star के लिए जो चोटे बच्चों को दिया जाता है तो वो external extrinsic motivation है merit position को लाने के लिए gold medal लेने के लिए तो ये सारी जो technique किसने दी है behaviorism में, शुरू में बात की थी behaviorism को पीछे रखा जाता है ये सारी technique किसने दी है enjoyment वाली, constructivism में इसके इलावा curiosity, intrinsic motivation है challenge जब बच्चे को, challenge भी moderate difficulty level को चूज किया जाए बहुत असान task भी ना बच्चे को दिया जाए वैसे task का मतलब ही difficult होता है, difficult काम तो बहुत easy भी ना दिया जाए जब moderate होगा middle वाला तो ego से वो challenge करेगा और involve हो जाएगा तो that is why ये intrinsic motivation के favor में ये शब्द जा रहे हैं इनको identify कर लेना experiential learning का model फिर आगया पहले भी discuss कर चुका है, लेकिन एक दो question इसमें से extra बन रहे है, उसको यहाँ पर discuss करूँगा कि ये American organizational psychologist David A. Cobb ये कि एक question बनता है, किस ने दिया पहले भी हो चुका है, कब दिया 1984 में जब पंजाब में, आप याद कर सकते हो experiential learning इसके model का नाम है, अच्छा inspired किस से हुए थे gestalt psychologist Kurt Levin से, दूसरा किस से हुए थे pragmatist John Davies से, ये model इन से परभावी था, ये model constructivist है, तो constructivist यहाँ पर आगए, वहाँ पर right response आगए ये word को, अगर इसमें से कोई भी word आपको मिलता है तो option में है, naturally है कि वो right response की तरफ आपको ले के जाएगा, next है competition गलत हो चुके है, अच्छा ये एक option था, यहाँ पर आपको लगता है practical file ठीक होगी, वहाँ पर reflection right answer था, तो reflection को ही आप prefer करोगे लेकिन practical file जो है, यहाँ पर practical word आपको attract कर सकता है लेकिन ये wrong answer में रखा जा रहा है, practical file बना लेना काफी नहीं है, practical करके उस पर think करना, think करके note करना हना, write करना, जिसको reflection कहते हैं, वो write हो, awareness of own knowledge, past experience and belief, मेरे ख्याल में अच्छा, reflection हमेशा है, जा बहुत करके, writing में ही होती है, जैसे, पीछे बात करके आए है, reflection in action reflection on action and reflection for action ये word, types of reflection अगर आए, तीन तरह के ये word है पीछे बात करके आए थे, journal की reflective journal, reflective diary ये बाते हो जाए, अच्छा, evaluation qualitative, जो प्याजे वेगास्त की, Brunner ने सुझेस्ट की है वो हमेशा बैटर होगी qualitative aspect of teaching learning process, वो always right होंगे दूसरी तरह, quantitative quantitative mean, जहां number की बात की जाती है उसकी example साथ में है quantitative aspect of teaching and learning process, example क्या है, आपके marks 10th में कितने marks है, उस नुमेरिकल value की जब बात की जाती है, वो गलत होगा quantitative result गलत होगा, ये भी गलत होगा measuring word, ये भी quantitative होता है कि बच्चे की height वैसे हम measure करते हैं यहाँ पर educational measurement की बात होती है, measurement नहीं होगी qualitative उसके, जो है response लिए जाएंगे, test हमेशा quantitative ही होती है for example, achievement test है आपके 10 में से कितने marks है मेरे 7 marks है, तो ये quantification की example है, जो हमेशा ही wrong समझी जा रही है, behaviorism की दिन है, दूसरी तरफ, जो qualitative evaluation में, उसमें क्या है essay, focus group project, case studies artifact, जो बच्चों ने हाथों से बनाए हुए, जो समान है, उन्होंने creative work बनाया है, जैसे तारेजमी पर इशान ने बनाया था personal experience उस पर लिखना introspect करना, अपने अंदर चांकना अपनी thinking को देखना, अपनी vision को देखना, visual text हना portfolio बात हो चुकी है direct observation, role playing simulation simulation को थोड़ा वीक रख सकते हैं interview, यह सारे positive high rank और right response होगे participant observation आप किसी group में हो, उसमें ही आप group के member बन जाती हो तो आपको teacher नहीं वो समझते हैं आपको member ही समझते हैं, तो real behavior सामने आता है, तो उसको observe साथ साथ में करते हो, participant observation है, document analysis for example, जैसे तारे जमी पर बच्चे, इशान की notebooks है, उनको डिकाल के वो देखता है, कौन कौन सी error है pattern को identify करता है, document analysis तो यह वाले right response गिने जाते हैं, हाँ, हल्टी मेटली अगर आपको यह ऐसे question हाए कि syllabus completion यह हमेशा wrong होगा, syllabus को complete नहीं कराना, वैसे syllabus को cover नहीं करना uncover करना, यह word भी यूज के जाते हैं controlled environment हमेशा गलत होगा, हाँ तो learning वाला जो है learning पर focus होना चाहिए, marks पर नहीं, next है right क्या होगा structured teaching learning process जो behaviorism ने दी थी, हाँ, programmed learning वो structured है, तो यहाँ पर structured क्या है, definite steps हैं, जिनमें, उन्हीं steps को follow किया जाएगा, एक step के बाद, दूसरा step वही आएगा, तीसरा यह आएगा, यह ऐसे structured होता है, उसके rules ज्यादा होते हैं, formal ज्यादा होता है जो यह बाते, dominate करती हैं तो unstructured में ऐसा कुछ नहीं होता जितनी, जो constructivism है, unstructured learning, हो सकता है बच्चा कोई learn करता है, इस तरफ चला गया कोई इस तरफ चला गया, इस तरफ चला गया किसी उसने पहले step को follow किया उसके बाद, तीसरे step को follow कर रहा है उसके बाद, six step को उसने identify किया, उसके मर्जी है उसके मर्जी है, ओके, यह linear की example नहीं किया होगा, fixed नहीं पहले से होगा, flexible होगा flexible, यह वाला right answer होगा spiral, spiral ऐसे होता है, यह brunner ने spiral, यह जो curriculum भी दिया था, उसको prefer करना है जैसे कि spiral curriculum में क्या होता है, कि जो content आप छोटी class को पढ़ाते हो, वही content फिर अगे repeat करते हो, लेकिन difficulty level उसका बढ़ जाता है, for example fundamental rights है, छोटी class को भी है, उससे बड़ी class को भी है, उससे बड़ी class को भी, even MA तक fundamental right हो सकते हैं, वहां तक वहां पर आप difficulty level, complexity level वो बढ़ात होगे, plus mode of representation, कि बच्चे ने यहाँ पर doing, thinking और images सब को ही यूज करना है, सारे learning style, यहाँ पर किन स्थैटिक ही यूज करेगा, यह बली बाते हैं, तो यह हो गया spiral, हना, तो linear approach पहले बोल चुका हूँ है, ऐसे चलती है, step number one, two, three, four, five ऐसे order में follow होगा, कि program learning में रिखल के उसकी example है, हिंदी में आपका असंचरित, संरचित, असंरचित, यह ठीक होगा, निर्धारित, ठीक होगा, लचकीलापन ठीक होगा, कुंडली, करीकुलम, यह learning process, वो ठीक होगा, गलत क्या हो गया, रेखिए, हल किया गया, पूर्वन निर्धारित, संरचित, teaching learning इसके बाद, अगला वीडियो learner पर वैसे focus होगा, एक वीडियो अलग से, जो national education policy 2020 है, उस पर focus होगा, उसमें analysis national policy का होगा, उसमें जो methods of teaching दिये गए हैं, उनको, उनके words को identify करके brief में discuss किया जाएगा, यहाँ भी वो word, method, technique, strategy आती है, तो वो right ही होगी, in accordance with constructivism भी होगा, national education policy 2020 होगा, लिंक नीचे दिया गया होगा, जिन candidate के पास समय बहुत कम है, वो एक test basic course तयार किया हुआ है, उसको attend करके exam दे सकते हैं, for example, learn to actualize पर enter होगे, playlist में enter होगे, playlist में यह folder बना हुआ है, test basic course, इसमें जो right option, wrong option उस पर video है, दूसरा, MC की question attempt करने की strategies क्या होनी चाहिए paper attempt करने की strategies क्या होनी चाहिए, उसके इलावा previous year के कुछ paper हैं, जो वो आप solve कर सकते हो, learn to actualize Dr. Tirat Singh, thank you